नमस्कार, PathFinder Studypoint की PYQ सीरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्रम में आज जो संदर्भ है ये मुस्लिम लीग एवं पाकिस्तान की मांग। इसमें आज हम लोग देखेंगे किस तरह से भारत में सांप्रदायिकता का विकास हुआ। सांप्रदायिकता के विकास के क्रम में एक अलग संगठन बनाया गया मुस्लिम लीग, और किस तरह से उस संगठन के द्वारा एक पृथक राष्ट्र की मांग की गई और अंततः उसे प्राप्त कर लिया गया। तो इन सभी संदर्भों पे आज के सेशन में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सेशन से जुड़े रहिए और अगर सेशन अच्छा लगता है, आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं सेशन संबंधी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? क्या पूछा जा रहा है, किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी, यानी कि यहाँ पर संस्थापक पूछा जा रहा है। तो जो इसकी संस-, जो संस्थापक हैं वो इसके संस्थापक हैं नवाब सलीमुल्लाह खां। ये कहाँ लिख गया है, सलीमुल्लाह खान। तो नवाब सलीमुल्लाह खान ने इसकी स्थापना की थी। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 1906 में। कहाँ पे की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी ढाका में। तो आपको ये सभी संदर्भ याद रखने हैं। 1906 में नवाब सलीमुल्लाह खां के द्वारा ढाका में इसकी स्थापना की गई थी। और इसके प्रथम अध्यक्ष अगर पूछा जाए प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे, तो प्रथम अध्यक्ष बने थे आगा खां। तो इस प्रश्न का सही जवाब है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? अब वही क्वेश्चन है, हम लोगों ने अभी डिस्कस किया कि मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी, तो ये हुई थी ढाका में। तो इस प्रश्न का सही जवाब है डी। नेक्स्ट देखते हैं, मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन बना था? आगा खां बने थे। इस प्रश्न का सही जवाब है ए। नेक्स्ट देखते हैं, 1907 का मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? आपसे पूछा जा रहा है 1907 का अधिवेशन ढाका, कराची, अलीगढ़, लखनऊ। देखिए पहला अधिवेशन ढाका में हुआ था, जबकि मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी ढाका में। और इसके अगर मुस्लिम लीग के अधिवेशनों की बात करें तो मुस्लिम लीग के कुछ ही अधिवेशन महत्वपूर्ण हैं। तो अगर हम प्रारंभिक अधिवेशनों में बात करें तो 1906, 1907 और 1908 जो प्रारंभिक जो तीन अधिवेशन हुए ये महत्वपूर्ण हैं। तो 1906 का कहाँ पे हुआ था? ढाका में हुआ था। आपको ये भी मालूम है कि स्थापना के समय कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था 1906 का ढाका में। और 1907 का अधिवेशन हुआ था कराची में। तो इस प्रश्न का सही जवाब है बी, कराची। और इसके बाद 1908 का जो अधिवेशन हुआ था, तो 1908 का अधिवेशन ये आ, मुस्लिम लीग का तीसरा अधिवेशन था और ये हुआ था अमृतसर में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि 1908 का अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो ये अमृतसर में हुआ था। और इसके बाद आप आगे देखेंगे तो 1930 का जो इलाहाबाद अधिवेशन है, जहाँ पर पृथक राष्ट्र का जो प्रस्ताव है वो प्रस्तुत किया गया था।
फिर 1940 का लाहौर अधिवेशन जिसमें पृथक राष्ट्र सिद्धांत को स्वीकार किया गया था। तो इस तरह से कुछ एक अधिवेशन ही आपको महत्वपूर्ण है मुस्लिम लीग के, जिन्हें आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर यह पूछा जा रहा है 1907 का मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो ये कराची में हुआ था। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए मुस्लिम लीग का दूसरा वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो भी आपका उत्तर हो जाएगा कराची। इस प्रश्न का सही जवाब है बी, कराची। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मुस्लिम लीग का मुख्यालय कहाँ बना बनाया गया था। देखिए मुस्लिम लीग की स्थापना तो हुई थी ढाका में, लेकिन मुस्लिम लीग का मुख्यालय कहाँ बनाया गया था, तो मुस्लिम लीग का मुख्यालय बनाया गया था लखनऊ में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि मुस्लिम लीग का मुख्यालय लखनऊ में था। इस प्रश्न का सही जवाब है सी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, इसमें कथन और कारण के रूप में है। तो कथन है, लीग ने कांग्रेस के मुस्लिम जनता के साथ मिलकर उद्देश्य पूर्ति में लगाने के अधिकार को मानने से मना कर दिया। ये कथन है। कारण, वैसा अधिकार केवल मुस्लिम लीग का ही था। अब जो नीचे विकल्प दिए गए हैं उनमें से सही उत्तर का चयन करना है कि ए और आर दोनों सही है तथा आर की सही व्याख्या है, ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या नहीं है, या फिर ए सही है आर गलत है, या ए गलत है आर सही है। तो क्या सही है हम लोग इस पर अच्छे से पढ़ लें, और जब भी कथन कारण वाले प्रश्न आए तो उसको पढ़ना, बहुत अच्छे से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग इसको समझ लेते हैं कि देखिए जो लीग ने कांग्रेस के मुस्लिम जनता के साथ मिलकर उद्देश्य पूर्ति में लगने के अधिकार को मानने से मना कर दिया था, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि वो उस, उसका मानना था कि जो मुस्लिम हैं मुसलमानों के लिए एक अलग ही संगठन बन गया है, और वो जो संगठन है वो मुसलमानों से संबंधित जो भी उनका नेतृत्व है, प्रतिनिधित्व है, वो करने के लिए सक्षम है। तो उन्होंने मनाने से मानने से मना कर दिया था। तो कथन जो है, कथन तो सही है। अब कारण देख लेते हैं। तो कारण की अगर बात करें तो कारण में कहा जा रहा है कि वैसा अधिकार अकेली मुस्लिम लीग का ही था। तो ऐसा नहीं है, मुस्लिम लीग बेशक अपने आप को मुसलमानों का एकमात्र प्रतिनिधि समझती थी, परंतु ऐसा नहीं था कि मुस्लिमों के जो भी उद्देश्य की पूर्ति है, जो राष्ट्रीय हित के उद्देश्य हैं या जो मुस्लिमों के उद्देश्य हैं, तो उसके लिए मुस्लिम लीग अकेली संस्था थी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं था कि मुस्लिम लीग अकेली संस्था थी, इसलिए ए सही है आर गलत है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा सी, ए सही है आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, भारतीय स्वाधीनता संघर्ष के क्रम में कौन सा कथन सही नहीं है? अब देखिए यहाँ पर चार कथन दिए गए हैं और आपको चयन क्या करना है जो सही नहीं है। इसका मतलब है कि इसमें से तीन कथन सही है और कोई एक कथन ऐसा है जो कि सही नहीं है। तो देख लेते हैं। पहला है, हकीम अजमल खान राष्ट्रवादी तथा चरमपंथी अहरार आंदोलन शुरू करने वाले नेताओं में से थे। तो सही है या नहीं है, इसको आपको विचार करना है। दूसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संगठन के समय सर सैयद अहमद खान ने इसका विरोध किया। ये भी आपको देखना है कि सही है या गलत है। 1906 में गठित मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन और पृथक निर्वाचक समूह बनाने जाने का विरोध किया। चौथा, मौलाना बरकतुल्लाह और मौलाना अब्दुल्ला सिंधी काबुल में भारत की अंतःकालीन सरकार का गठन करने वालों में से थे। अब यहाँ पे चार कथन हो गए, इनमें से आपको सही कथन का चयन करना है। तो देखिए, हकीम अजमल खान और आ, हकीम अजमल खान जो हैं ये राष्ट्रवादी और चरमपंथी अहरार आंदोलन से संबंधित हैं, ये बिल्कुल सही है। ये जो अहरार आंदोलन है, ये आंदोलन लगभग प्रथम दशक में बीसवीं सदी के प्रारंभ हुआ था, 1910 के आसपास प्रारंभ हुआ था। और जो ये प्रारंभ हुआ था तो इसमें जो मुख्य नेता थे वो थे मौलाना मोहम्मद अली और हकीम अजमल खान। तो मौलाना मोहम्मद अली और हकीम अजमल खान के नेतृत्व में अहरार आंदोलन प्रारंभ हुआ था। और इस आंदोलन की जो मुख्य विशेषता है वो विशेषता ही ये है कि ये जो आंदोलन है ये अलीगढ़ आंदोलन का विरोधी था। अलीगढ़ आंदोलन कैसा आंदोलन था? अलीगढ़ आंदोलन एक रूढ़िवादी आंदोलन था और ये उसका विरोधी था, यानी कि ये पाश्चात्य शिक्षा को स्वीकार कर रहा है। नहीं, जो अलीगढ़ आंदोलन जो है वो एक आगे का आंदोलन था जो पाश्चात्य शिक्षा को स्वीकार किया जा रहा है, मुस्लिम धर्म ग्रंथों का अनुवाद किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें उसमें की जा रही थी। लेकिन उसमें सांप्रदायिकता, कट्टरता वो ज़्यादा उसके अंदर थी। और इस ये जो अहरार आंदोलन है, ये अहरार आंदोलन जो था ये इसमें राष्ट्रवादी जो तत्व थे उनका इसमें प्रभाव ज़्यादा दिखाई देता है। तो ये एक राष्ट्रवादी आंदोलन था अहरार आंदोलन। तो ये कथन जो है हकीम अजमल खान राष्ट्रवादी तथा चरमपंथी अहरार आंदोलन को शुरू करने वाले नेताओं में से थे, बिल्कुल सही है। दूसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय सर सैयद अहमद खान ने इसका विरोध किया था, ये कथन भी सही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय से ही सर सैयद अहमद खान ने इसका विरोध किया था और इसका विरोध करने के उद्देश्य से बाकायदा उन्होंने 1886 में मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस आयोजित की थी और आगे चल कर के 1888 में इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन का गठन करके संगठित रूप से कांग्रेस का विरोध प्रारंभ किया था। तो ये कथन भी सही है। 1906 में गठित मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन और पृथक निर्वाचक समूह बनाए जाने का विरोध किया, ये कथन गलत है। और आपसे क्या पूछा जा रहा है? जो कथन सही नहीं है अर्थात जो कथन गलत है वो ही आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें देखिए जो आपका ये है कि पृथक निर्वाचक समूह, पहली चीज़ तो बंगाल विभाजन के समर्थन में था मुस्लिम लीग। दूसरी चीज़ जो पृथक निर्वाचक समूह बनाए जाने की बात होती है तो मुस्लिम लीग का गठन हुआ था दिसंबर 1906 में। कब हुआ है इसका गठन? दिसंबर 1906 में।
और इससे पहले ही आप देखें तो सितंबर 1906 में ढाका में सॉरी शिमला में जो कुछ मुस्लिम नेता होते हैं, मुस्लिम प्रतिनिधि या उनको शिष्टमंडल कह सकते हैं, एक मुस्लिम शिष्टमंडल जो है वो शिमला में मिंटो से मुलाकात करता है। मिंटो कौन है? उस समय जो आपका गवर्नर जनरल था, तो गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो से मुलाकात करता है और मुलाकात किस उद्देश्य से करता है? तो ये जो मुस्लिम प्रतिनिधिमंडल मिंटो से मिलने गया था, इसका उद्देश्य ही था कि उन मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की मांग रखना। तो पृथक निर्वाचन मंडल की मांग तो इन्होंने रख दी थी सितंबर 1906 में, और लीग का गठन हो रहा है 1906 में। तो लीग पृथक निर्वाचक मंडल बनाए जाने का विरोध क्यों करेगी? ये तो उसकी मांग ही थी ना। तो ये कथन यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो सी सही नहीं है और इसलिए इस प्रश्न का सही जवाब भी है सी। और आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है जो भी व्याख्या यहाँ पर की गई है, तो इस व्याख्या को आपको ध्यान रखना है। और जहाँ तक इस प्रश्न के संदर्भ में, तो ये जो प्रश्न, इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है सी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की। अभी आपसे चर्चा की कि जो 1906 में एक मुस्लिम शिष्टमंडल शिमला में मिंटो से मिलने गया था, और कब गया था? सितंबर 1906 में। और इस ये किस उद्देश्य से गया था? मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग की मांग करने के लिए। इस प्रश्न का सही जवाब है ए, मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग की या पृथक निर्वाचन मंडल की मांग करने के उद्देश्य से ये गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ए। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में स्थापित की गई। तो देखिए 1906 में स्थापना हो रही है, 1907 में उसका दूसरा अधिवेशन होता है, 1908 में तीसरा अधिवेशन होता है जो कि अमृतसर में होता है, और वर्ष 1908 में ही इसकी एक शाखा लंदन में स्थापित की जाती है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि किसकी अध्यक्षता में स्थापित की गई। तो ये जो लंदन में जो शाखा स्थापित की गई थी, ये शाखा स्थापित की गई थी अमीर अली की अध्यक्षता में। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा अमीर अली, यानी कि बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। और जो अमृतसर 1908 के संदर्भ में दो ही चीज़ें याद रखनी है, लीग का तीसरा अधिवेशन जो कि अमृतसर में हुआ था और साथ ही साथ लंदन में मुस्लिम लीग की एक शाखा की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, मुसलमान यदि खुश हैं, सा यहाँ पे पूरा होगा, मुसलमान यदि खुश हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा, ये किसने लिखा था? तो ये है हर्बर्ट रिस्ले हैं, लॉर्ड रिटन है, डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर हैं या एफ एन ब्रेल्सफोर्ड हैं। तो यहाँ पे क्या इस प्रश्न का सही जवाब होगा? तो इस प्रश्न का सही जवाब है सी, डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। और इन्होंने ये कहाँ लिखा है? तो इनकी अपनी पुस्तक है इंडियन मुसलमान। तो इंडियन मुसलमान जो इनकी पुस्तक है उसी में इन्होंने ये लिखा है। तो इंडियन मुस्लिम्स के नाम से, इंडियन मुसलमान के नाम से जो इनकी पुस्तक है डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की, उसमें ये कहते हैं कि जो मुस्लिम हैं, मुस्लिम्स को कुछ रियायतें दी जाएं, उनके साथ जो बर्ताव किया जा रहा है उनके साथ मित्रतापूर्ण बर्ताव किया जाए ताकि हम उनको अपने साथ मिला लें और हिंदू और मुस्लिमों के बीच में हम लोग विभाजन रेखा डाल सकें, दोनों को विभाजित कर सकें। तो इन्होंने अपनी जो पुस्तक लिखी थी इंडियन मुसलमान, उसी में लिखा था कि मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा। तो आपको ये भी मालूम रखना है कि ये जो स्टेटमेंट है डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर का है, साथ ही साथ इनकी पुस्तक इंडियन मुसलमान ये भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का विचार दिया। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है विचार दिया, किसने विचार दिया? मोहम्मद अली जिन्ना, सर सैयद अहमद खान है, मोहम्मद इकबाल है, लियाकत अली है। तो किसने दिया था पृथक राष्ट्र का विचार? तो ये दिया था मोहम्मद इकबाल ने। और मोहम्मद इकबाल ने विचार कब दिया था? तो ये दिया था 1930 में। और 1930 में लीग का इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था। इसी इलाहाबाद अधिवेशन में मोहम्मद इकबाल अध्यक्षता करते हैं लीग की सेशन अधिवेशन की, और अध्यक्षता करते हुए ये कहते हैं कि मुस्लिमों के लिए एक पृथक राष्ट्र होना चाहिए। अभी ये विचार दिया गया था कि पृथक राष्ट्र होना चाहिए, लेकिन अभी उस पृथक राष्ट्र का नाम क्या होगा ये नाम वहाँ पर घोषित नहीं हुआ था, नाम की चर्चा नहीं हुई थी, बस मुसलमानों के लिए एक पृथक राष्ट्र हो इसकी बात की गई थी। तो मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का विचार किसने दिया? तो मोहम्मद इकबाल ने दिया। कब दिया? 1930 में इलाहाबाद में मुस्लिम लीग के वार्षिक अधिवेशन में। तो इस प्रश्न का सही जवाब है सी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय मुसलमानों के लिए पृथक राज्य पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? अब क्या हो रहा है, देखिए 1930 का जो अधिवेशन हुआ था उस अधिवेशन में मुसलमानों के लिए एक पृथक राष्ट्र हो ऐसा विचार दिया गया था मोहम्मद इकबाल के द्वारा। अब पूछा जा रहा है पृथक राज्य जो है उसका नाम पाकिस्तान हो, यानी कि जो पाकिस्तान शब्द है इसका प्रयोग सबसे पहले किसने किया? मोहम्मद इकबाल हैं, आगा खां, एम ए जिन्ना यानी कि मोहम्मद अली जिन्ना, चौधरी रहमत अली। तो ये जो शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया है वो चौधरी रहमत अली हैं, और साथ ही साथ इनके साथ में कुछ कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के इनके फ्रेंड्स थे, तो उन्हीं लोगों ने, तो यहाँ पर जो इसका जब भी आंसर में होगा तो चौधरी रहमत अली तो दिया ही रहेगा। तो चौधरी रहमत अली के द्वारा ही पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया गया था। और अगर इसमें पूछे कि कब किया गया था तो 1933 में, और 1933 में भी जिस पैम्फलेट के माध्यम से किया था तो वो था now or never. Now or never pamphlet के माध्यम से आ, चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान शब्द का प्रस्ताव दिया, शब्द सुझाया था और पाकिस्तान जो शब्द रखा था तो ये भी जो मुस्लिम बहुल प्रांत थे तो उन प्रांतों के प्रारंभिक जो अक्षर थे उन्हीं अक्षरों से मिला करके ये पाकिस्तान शब्द सृजित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है डी, चौधरी रहमत अली। नेक्स्ट देखते हैं, पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो अब जो पाकिस्तान है एक अलग राज्य बन जाए, पहले तो विचार रखा गया, उसके बाद उसका नाम 1933 में सुझाया गया कि जो मुस्लिमों के लिए एक पृथक राष्ट्र होगा उसका नाम पाकिस्तान रखा जाएगा। फिर अब जो अब तो वो पाकिस्तान राज्य की ही बात होने लगी, तो जो पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किया था वो पूछा जा रहा है किसने किया। तो ये जो नेतृत्व किया था ये किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो इस प्रश्न का सही जवाब है डी, मोहम्मद अली जिन्ना ने। देखिए होता क्या है कि 22 से 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन होता है और ये जो लाहौर अधिवेशन है इसकी अध्यक्षता की थी मोहम्मद अली जिन्ना ने। और इसी अधिवेशन में एक अलग मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई थी। तो यहाँ पे जब जिन्ना भाषण दे रहे होते हैं अधिवेशन में, तभी जिन्ना कहते हैं एक पृथक मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त वो कुछ स्वीकार नहीं करेंगे। तो 1940 के लाहौर अधिवेशन में अपने अध्यक्षीय भाषण में ही जिन्ना ये बात कहते हैं कि अब उन्हें पृथक मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त कुछ भी स्वीकार्य नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है डी, मोहम्मद अली जिन्ना। नेक्स्ट देखते हैं, किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा है? तो यहाँ पर चार नाम दिए हैं, एनी बेसेंट हैं, सरोजनी नायडू हैं, अरुणा आसफ अली हैं, राजकुमारी अमृत कौर हैं। तो कौन है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है बी, सरोजनी नायडू ने ही कहा था हिंदू मुस्लिम एकता का दूत। तो है क्या कि जब पहले प्रारंभ में, यानी कि अगर आप बात करें तो 1930 में ही जबकि एक पृथक राष्ट्र की मांग की गई थी, ये विचार रखा गया था जब मोहम्मद इकबाल के द्वारा इलाहाबाद अधिवेशन में, तो उस समय मोहम्मद अली जिन्ना को ये वो इस पर सहमत नहीं थे। लेकिन आगे चल कर के वो बहुत घोर कट्टर घोर सांप्रदायिक हो जाते हैं और उनकी मांगें पूरी तरह से सांप्रदायिक और पृथक राष्ट्र लेने की होती है और अंततः एक पृथक राष्ट्र मिल भी जाता है। तो किसने कहा था हिंदू मुस्लिम एकता का दूत? तो हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहने वाले जो हैं ये हैं सरोजनी नायडू। तो इस प्रश्न का सही जवाब है बी, सरोजनी नायडू। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है, नेहरू एक राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना एक राजनीतिज्ञ, ये कथन किससे संबंधित है? तो किसने ये कथन कहा था कि नेहरू एक राष्ट्रभक्त हैं और जिन्ना एक राजनीतिज्ञ? तो ये कथन कहने वाले हैं सर मोहम्मद इकबाल, जो मोहम्मद एक वही मोहम्मद इकबाल जिन्होंने एक पृथक राष्ट्र का विचार रखा था। तो मोहम्मद इकबाल ही ये कहा था और इन्होंने ये कहा है, इस चीज़ का उदाहरण कहाँ मिलता है, ये उद्धृत कहाँ पे मिलता है? तो जवाहरलाल नेहरू ने जो अपनी बुक लिखी थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया में ही उन्होंने उल्लेख किया है कि जब उनकी मोहम्मद इकबाल से भेंट हुई थी तब उन्होंने कहा था नेहरू से, मतलब इकबाल ने नेहरू से कहा था कि आप एक राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना एक राजनीतिज्ञ हैं। तो अगर रेफरेंस पूछा जाए कि ये जो स्टेटमेंट है इसका रेफरेंस कहाँ पे मिलता है, तो वो रेफरेंस है डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो कि जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखी गई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है मौलाना आज़ाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन जिन्ना के संबंध में सही नहीं है? चार कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा जिन्ना के संबंध में सही नहीं है। तो पहला, वे दो राष्ट्र के समर्थक थे, बिल्कुल समर्थक थे। उन्होंने 1940 के मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, बिल्कुल की थी। असहयोग आंदोलन में भाग नहीं लिया था, बिल्कुल असहयोग आंदोलन में भाग नहीं लिया था, बल्कि गांधी जी से भी उन्होंने कहा था कि आप इस आंदोलन से दूर रहिए क्योंकि धर्म को राजनीति से दूर रखने की वकालत करते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन का समर्थन किया था, यही कथन गलत है। सविनय अवज्ञा आंदोलन का समर्थन मुस्लिम लीग के द्वारा नहीं किया गया था, बल्कि इसका विरोध किया गया था। 1930 का जो इलाहाबाद अधिवेशन है वो मुस्लिम लीग का इलाहाबाद अधिवेशन दो संदर्भों में बहुत महत्वपूर्ण है। पहला, क्योंकि 1930 से ही सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ था, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के विरोध का प्रस्ताव वहाँ पर पारित हुआ, और दूसरा, एक मुस्लिमों के लिए एक पृथक राष्ट्र हो ऐसा विचार दिया गया। तो इन दो संदर्भों में 1930 का इलाहाबाद अधिवेशन मुस्लिम लीग का बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें पूछा जा रहा क्या सही नहीं है, तो आ, क्या सही नहीं है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का समर्थन किया था, यही सही नहीं है, इसलिए यही इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, मुस्लिमों के लिए पृथक मुस्लिमों के लिए के लिए एक पृथक राष्ट्र की मांग सर्वप्रथम एक मुस्लिमों के लिए एक पृथक राष्ट्र की मांग की सर्वप्रथम एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई? इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है, तो जो स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं इसको आप लोग समझ लीजिए थोड़ा सा। मुस्लिमों के लिए एक पृथक राष्ट्र की मांग की सर्वप्रथम एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई? तो 1930 है, 1930 का इलाहाबाद अधिवेशन है, कैम्ब्रिज पैम्फलेट है, 1940 लाहौर अधिवेशन है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो निश्चित तौर से मुस्लिमों के लिए पृथक राष्ट्र हो, इसकी जो प्रथम अभिव्यक्ति होती है वो कहाँ होती है? 1930 के इलाहाबाद अधिवेशन में। और इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद इकबाल। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ए। नेक्स्ट देखते हैं, नाउ और नेवर पैम्फलेट किसने लिखा था? तो इस पैम्फलेट की बात की जा रही है नाउ और नेवर, तो नाउ और नेवर पैम्फलेट लिखने वाले हैं रहमत अली और इसी के माध्यम से उन्होंने पाकिस्तान शब्द दिया था। तो पाकिस्तान शब्द जो दिया गया वो नाउ और नेवर पैम्फलेट में ही दिया गया था। इस प्रश्न का सही जवाब है डी। नेक्स्ट देखते हैं, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान प्रस्ताव कब पारित किया गया? तो अब पूछा जा रहा कब पारित किया गया प्रस्ताव। अभी पहले था कि विचार कब दिया गया कि एक अलग राष्ट्र हो, फिर उसका नाम पाकिस्तान हो, तो एक अलग राष्ट्र हो, इसका विचार दिया गया 1930 में। उस पृथक राष्ट्र का नाम पाकिस्तान होगा, ये दिया गया 1933 में। और इस पृथक राष्ट्र पाकिस्तान को कब पारित किया गया इस सिद्धांत को, तो ये जो पूछा जा रहा है तो ये किया गया तेईस मार्च उन्नीस मार्च उन्नीस सौ चालीस दिया है, आपको डेट भी याद रखनी है, तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस। तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस को ये प्रस्ताव पारित किया गया था और आगे चल करके आप देखेंगे 1943 में ये आ, पाकिस्तान दिवस मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है बी, मार्च 1940। नेक्स्ट देखते हैं, 1940 में लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा? तो अब यहाँ पर पूछा जा रहा है पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा, तो इस संदर्भ में कुछ चीज़ें महत्वपूर्ण हैं कि ये जो पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव की बात करें तो जो 1940 का लीग का अधिवेशन था, पहले तो हम देखें कि इसकी अध्यक्षता जो की थी इस अधिवेशन की, वो अध्यक्षता की थी मोहम्मद अली जिन्ना ने। कहाँ हुआ था? लाहौर में अधिवेशन हुआ था। अब प्रस्ताव की बात करते हैं, तो अगर प्रस्ताव तैयार किया, तो अगर पूछा जाए तैयार किया तो सिकंदर हयात ने तैयार किया था। प्रस्तुत किया तो प्रस्तुत किया था फजलुल हक ने, और अनुमोदन किया खलीक उज़मा ने। तो इसमें तीनों संदर्भ याद रखने हैं कि तैयार किसने किया, प्रस्तुत किसने किया और अनुमोदन किसने किया। अब इसमें कहा जा रहा है अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा, प्रस्ताव किसने रखा मतलब प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया, तो प्रस्तुत किसने किया? फजलुल हक ने। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा बी, फजलुल हक ने। शेष अगर आपसे पूछा जाए प्रस्ताव किसने तैयार किया तो सिकंदर हयात ने तैयार किया, और किसने अनुमोदन किया तो वो खलीक उज़मा ने अनुमोदन किया। ये वही खलीक उज़मा हैं जबकि साइमन कमीशन भारत आया था तो साइमन कमीशन का विरोध लखनऊ में जो किया गया था, तो लखनऊ में साइमन कमीशन के विरोध का नेतृत्व तो खलीक उज़मा ने किया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है बी, फजलुल हक। नेक्स्ट देखते हैं, पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा तैयार किसने तैयार की थी? अभी हमने आपको बताया कि जो पाकिस्तान प्रस्ताव है उसको तैयार किया था सिकंदर हयात खान ने, प्रस्तुत किया था फजलुल हक ने और अनुमोदन किया था खलीक उज़मा ने। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार किया था, तो निश्चित तौर से सिकंदर हयात खान। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान दिवस कब मनाया गया? तो कब मनाया गया पाकिस्तान दिवस? तो ये मनाया गया 23 मार्च 1943 को। इस प्रश्न का सही जवाब है डी, 23 मार्च 1943। नेक्स्ट देखते हैं, जिन्ना के संबंध में सही कथन है। अब इसमें चार कथन दिए हैं, अब आपको बताना है कि कौन सा सही कथन है। पहला, होम रूल लीग आंदोलन का समर्थन किया। दूसरा, सहयोग आंदोलन का विरोध किया। तीसरा, वेवेल योजना को स्वीकार किया। तो देखिए ये होगा वेवेल योजना को अस्वीकार किया, तो वेवेल योजना को अस्वीकार किया था। तो यहाँ पर होम रूल आंदोलन का समर्थन किया, बिल्कुल समर्थन किया था। असहयोग आंदोलन का विरोध किया, हाँ असहयोग आंदोलन का विरोध किया था और साथ ही साथ उन्होंने गांधी से भी कहा था कि वह असहयोग आंदोलन जैसा आंदोलन ना चलाएं। वेवेल योजना को स्वीकार अस्वीकार किया। वेवेल योजना को कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के द्वारा अस्वीकार कर दिया गया था। तो यहाँ पर तीनों कथन सही हैं, तीनों कथन सही है, इसलिए इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा डी, तीनों कथन सही हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है डी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, अभिरक्षण की मांग करने वाले मुसलमान मूर्ख हैं तथा इसे अस्वीकार करने वाले हिंदू उनसे ज़्यादा मूर्ख हैं। ये कथन किसका है? तो ये जो कथन है ये कथन है मौलाना आज़ाद का। मौलाना आज़ाद ही इसे कहते हैं कि जो पाकिस्तान के जो मुस्लिम्स के द्वारा अभिरक्षण की मांग की जा रही है, पृथक निर्वाचन मंडल की बात की जा रही है, अलग राष्ट्र की मांग की जा रही है, तो ये मूर्ख हैं। और क्योंकि जब तक भारत की दोनों कम्युनिटी मिलजुल करके नहीं रहेंगे तब तक किसी भी तरह से जो भारत है ये एक अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर सकता। और उद्देश्य क्या है कि भारत से अंग्रेज़ों को बाहर निकालना। तो ये अभिरक्षण की मांग करने वाले मुसलमान मूर्ख तथा इसे अस्वीकार करने वाले हिंदू उनसे ज़्यादा मूर्ख हैं, ये कथन है मौलाना आज़ाद का। और यहाँ पर आकर के प्रश्न पूरे हो जा रहे हैं और ये जो संदर्भ उठाया है इस संदर्भ से संबंधित जो भी प्रश्न हो सकते थे तो हमने प्रयास किया है कि उन सभी संदर्भों पर यहाँ पर एक अच्छे से चर्चा हो जाए और आप लोगों को सही से समझ में आ जाए, किसी भी तरह का कोई डाउट ना रह जाए। लेकिन फिर भी अगर आपको किसी भी प्रश्न में किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के थ्रू अपने डाउट रख सकते हैं और आपके जो भी डाउट्स हैं उनका सलूशन आपको मिल जाएगा। और कोई उम्मीद है कि सेशन आप लोगों को पसंद आया होगा। और जैसा कि कई बार ये जैसे TGT PGT करके टाइटल करके ये सेशन चल रहा है, तो ऐसा नहीं है कि ये जो सेशन है सिर्फ टीचिंग एग्ज़ाम के लिए ही बेनिफिशियल है। आप किसी भी तरह का कोई भी एग्ज़ाम देते हैं जहाँ पर इतिहास विषय से प्रश्न उठाए जाते हैं तो ये सभी उन परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है।
और आप लोगों को जितना सिर्फ फैक्ट देना हमारा उद्देश्य नहीं है कि आपको बता दिया, हमारा उद्देश्य यह है कि इस तरह से आपको बताया जाए ताकि जो भी आप कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, जो भी फैक्ट आपको मिले, वो आपके दिमाग में लंबे समय तक रह सकें। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही ये सेशन चला रहे हैं और यही रहेगा प्रयास कि सेशन आपका कंटिन्यू चलता रहे। आप जैसे कि कल एंशिएंट का डाला था, अभिलेखों से संबंधित था, आपके प्राचीन भारत के जो भी स्रोत हैं, तो आप दोनों के पढ़ते रहेंगे और ब्रेक नहीं होगा। हाँ, कभी कभार क्लासेस ब्रेक होती हैं, आप बिल्कुल परेशान मत होइए। आपका कोर्स आपके जितना भी जो टॉपिक वाइज अभी चल रहा है, टॉपिक वाइज हम आपका सिलेबस यूट्यूब पे ऐसे ही पूरा करा देंगे और जब एक बार ये पूरा हो जाएगा तब हम लोग मिक्स क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे, जिससे कि प्रश्न कैसे भी आ जाए आप उसको कर पाएँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं अभी जैसे आपका बिहार का जो एग्ज़ाम हुआ है तो उसमें आपने देखा कि जो पेपर, जिस किसी ने भी पेपर देखा होगा, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है पेपर, तो अगर आपने देखा होगा तो आप प्रश्नों की प्रकृति को देखिए। अब वो ट्रेडिशनल प्रश्न नहीं आते कि बस एक क्वेश्चन दिया हुआ है, चार विकल्प दिए हैं और आप सीधे एक विकल्प को सही करें। अब जो प्रश्न है उसमें आपको धैर्य से प्रश्न को पढ़ना है, समझना है, तभी आप उत्तर दे सकते हैं। और इन प्रश्नों का जो आप उत्तर देंगे उसके लिए ज़रूरी है कि आप सिर्फ फैक्ट रट करके आप परीक्षा नहीं निकाल सकते। आपको फैक्ट के साथ कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए। जब आप किसी कॉन्सेप्ट के थ्रू आप फैक्ट को पढ़ते हैं तो फैक्ट लंबे समय तक याद बने रहते हैं, किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं आती है। तो कितना आप अपने आप को अच्छे से समझ सकते हैं, कॉन्सेप्ट से जोड़ सकते हैं। वन लाइनर का अब चलन ख़त्म हो गया है कि आप सिर्फ वन लाइनर क्वेश्चन पढ़े और पढ़ करके एग्ज़ाम दे दिया। तो आपको अगर चयन चाहिए है तो वन लाइनर से हट करके एक कॉन्सेप्ट बेस्ड स्टडी पे फोकस करना पड़ेगा। और फिलहाल हमारे सेशन में यही प्रयास रहेगा कि आप लोगों को कॉन्सेप्ट और फैक्ट दोनों मिले और किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं उन सभी प्रश्नों पर भी चर्चा की जाए और कैसे उन प्रश्नों को आप लोग सही कर सकते हैं उस पर भी यहाँ पर चर्चा हो जाए। फिर भी अगर आपको किसी भी तरह की कोई शंका रहती है, आपको किसी तरह कोई समस्या आती है, आप ज़रूर आप कमेंट लिख करके पूछिए, आपके कमेंट कंसीडर किए जाएंगे और जो भी सॉल्यूशन होगा, जो भी मार्गदर्शन होगा आपको दिया जाएगा। मिलते हैं अगले सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.